Hello, welcome to all of you in SCIENCE PLANET Biology. Myself Anju Maurya और हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं Plant Growth and Development. पिछले लेक्चर में हम लोगों ने फाइटो हार्मोन्स की डिस्कवरी और ऑक्सिन और जिब्रेलिक एसिड के फिजियोलॉजिकल एक्शन को पढ़ लिए थे। इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे साइटोकाइनिन, जो भी बचे हुए प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स हैं उनके फंक्शन और photoperiodism और vernalization. मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आपका जो आप आप जो ये स्टडी कर रहे हैं आप डिटेल में अभी कर सकते हैं, क्योंकि अब मैं देखती हूँ कि बहुत सारे बच्चे शॉर्टकट रास्ता चाहते हैं, लेकिन क्योंकि आपका जो 26 जुलाई वाला एग्ज़ाम है ना, उसका कैंसिल होना तय है, क्योंकि अभी दो दिन पहले ही पेपर में ऐसा कुछ आया था कि जो एचआरडी मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा था कि जुलाई में कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, क्योंकि जो कोविड के जो केसेस हैं जुलाई में मैक्सिमम होने, अब आप देख ही रहे हैं कि केसेस काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहे हैं, तो जुलाई जुलाई में इसके पीक पे होने के चांसेस हैं। तो आप ये समझिए कि जुलाई में एग्ज़ाम अगर नहीं होने जा रहा है तो एग्ज़ाम दो तीन महीने के लिए टलेगा ही टलेगा। हो सकता है सितंबर, अक्टूबर या फिर हम उससे आगे भी एज्यूम कर सकते हैं कि एग्ज़ाम आगे तक हो सकता है। तो ये आपके लिए एक, मुझे पता है हम भी स्टूडेंट लाइफ में रह चुके हैं और हम भी आज आज भी स्टडी करते हैं, तो ये चीज़ होती है कि जब तक किसी कोई चीज़ क्लियर नहीं होता है, एग्ज़ाम डेट क्लियर नहीं है, तब तक पढ़ाई में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होती है, दिक्कत आती है। लेकिन मैं उन लोगों के लिए ये बात कह रही हूँ कि जो शॉर्टकट अपनाना चाहते हैं कि 26 जुलाई को एग्ज़ाम है, बहुत तेज़ी से पढ़ के और सारी चीज़ें एकदम बिना ही समझे सोचे समझे बस रट डालूँ, तो ऐसा मत करिए प्लीज़। आप डिटेल में, क्योंकि मैं एक तरफ से सारे लेक्चर्स अपलोड कर रही हूँ, अगर आप मेरे लेक्चर्स देखते हो तो आप डिटेल में इसको पढ़ लीजिए एक बार, और एक बार अगर अच्छे से आप पढ़ेंगे तो शायद परेशानियाँ जो आपकी, जो गलतियाँ करते हो आप, वो कम कर दोगे, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें, और प्लीज़ जो लोग साल भर मेहनत नहीं किए हैं उनके लिए तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो आराम से अच्छे से पढ़ाई करें। जो लोग मेहनत कर चुके हैं, जिनको बस रिवाइज़ करना है तो ठीक है, वो थोड़ा बहुत जो भी है अपने अपने तरीके से रिवीजन कर सकते हैं। लेकिन जिन्होंने बिल्कुल मेहनत नहीं किया है, जो जो ये सोच के परेशान हो रहे थे कि 26 जुलाई को एग्ज़ाम में हम क्या लिखेंगे, वो उनके लिए एक बहुत बढ़िया अवसर है, वो आराम से पढ़ाई करें, ठीक है। एग्ज़ाम टलेगा, ये मेरा जहाँ तक अंदाज़ा है 99% एग्ज़ाम टलने के चांसेस हैं, ठीक है। तो आज चलिए हम लोग यहाँ पे जो फाइटो हार्मोन्स या प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स के जो बचे हुए प्लांट ग्रोथ जो हार्मोन्स हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। उसमें सब है साइटोकाइनिन्स। आप देखिए साइटोकाइनिन्स जो है, काइनिन्स, ठीक है, जो साइटोकाइनिन्स है, साइटोकाइनिन को सबसे पहले ये क्या करता है, प्रमोट साइटोकाइनेसिस, प्रमोट साइटोकाइनेसिस। साइटोकाइनेसिस का मतलब जानते हैं सेल डिवीजन, ठीक है। सेल डिवीजन जो सेल, सेल को, अ, सेल डिवीजन को प्रमोट करने वाली एक्टिविटी को हम क्या कहते हैं, साइटोकाइनेसिस, ठीक है। तो साइटोकाइनिन क्या करता है, ये साइटोकाइनेसिस को प्रमोट करता है। इसको सबसे पहले, इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था as a kinetin, as a kinetin हमने आपको बताया भी था, ठीक है। सबसे पहले डिस्कवर किया गया था autoclaved DNA, herring sperm DNA, herring sperm DNA, autoclaved herring sperm DNA से इसको सबसे पहले एक्सट्रैक्ट किया गया था, ठीक है। और उसको नाम क्या दिया गया था, kinetin. But kinetin, kinetin does not occur naturally in the plant, does not occur naturally in plants. Plants में ये नेचुरली नहीं पाया जाता, ठीक है। तो जो काइनेटिन है वो प्लांट में नहीं पाया जाता। प्लांट में क्या पाया जाता है, प्लांट में देखिए जिएटिन, काइनेटिन जैसी ही एक्टिविटी वाला सब्सटेंस होता है, केमिकल सब्सटेंस, जिसका नाम है जिएटिन। तो जिएटिन कहाँ होता है, प्लांट्स में पाया जाता है। और जो जिएटिन है उसको कहाँ कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया गया, कॉर्न कर्नल से। कॉर्न कर्नल्स मतलब जो कॉर्न को आप कह सकते हैं जी मक्का, मक्का समझते हैं ना, उसका साइंटिफिक नेम जिया मेज होता है। तो आप कॉर्न कर्नल से जो जियाटिन, अ, और एक्सट्रैक्ट किया गया था, ठीक है, वो जिया मेज से। और दूसरा कोकोनट, कोकोनट से, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो जिएटिन है, मेरी बात एकदम अच्छे से समझना, काइनेटिन प्लांट में नहीं होता है, ये एनिमल से एक्सट्रैक्ट किया गया। तो जो प्लांट में पाया जाने वाला साइटोकाइनिन लाइक एक्टिविटी वाला जो केमिकल कंपाउंड है उसको हमने क्या नाम दिया, जिएटिन नाम दिया। अब आप ध्यान देना कि जो साइटोकाइनिन है, ठीक है, साइटोकाइनिन है या जिएटिन है, वो कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उस, उसका जो वो कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, तो that produced largely जहाँ पे ऐसे सेल के ऐसे पार्ट जो रैपिडली डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, जो रैपिडली सेल डिवीजन कर रहे हैं उनमें पाया जाता है। और इसके अलावा कुछ जो एपिकल पार्ट्स हैं वहाँ पे प्रोड्यूस होता है। तो साइटोकाइनिन कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, जो पार्ट्स रैपिडली डिवाइड करते हैं उनमें, ठीक है। और कहाँ पे प्रोड्यूस होता है ये, एपिकल पार्ट में। तो इनके फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी हम लोग देखते हैं, physiological activity, physiological activities, physiological activity क्या है, तो सबसे पहली चीज़ आपको पता है ये सेल डिवीजन प्रमोट करता है, ठीक है, सेल डिवीजन। दूसरी चीज़ अभी हमने पढ़ा था टिश्यू कल्चर, याद है ना, टिश्यू कल्चर में हमने बताया था कि बताइए टिश्यू कल्चर में कैलस को ऑक्सिन साइटोकाइनिन का रेशियो मिलना चाहिए, साइटोकाइनिन ज़्यादा है ऑक्सिन से तो क्या बनाएगा बताइए मुझे, शूट बनाएगा। ऑक्सिन ज़्यादा है तो साइटोकाइनिन से तो रूट, तो टिश्यू कल्चर में भी इसका इंपॉर्टेंट रोल है। इसके अलावा, इसके अलावा क्या करता है, न्यू लीव्स फॉर्मेशन में, न्यू लीव्स फॉर्मेशन में। चौथा क्या है, क्लोरोप्लास्ट फॉर्मेशन में, क्लोरोप्लास्ट फॉर्मेशन में भी, क्लोरोप्लास्ट इन लीव्स, लीव्स में क्लोरोप्लास्ट फॉर्मेशन में भी इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। चलिए मैं कुछ ऐसे रोल बता रही हूँ जैसे बुक में नहीं दिया, स्टोमेटल ओपनिंग है ना, हमने बताया था स्टोमेटल ओपनिंग में साइटोकाइनिन और क्लोजिंग में एब्सिसिक एसिड। यहाँ तक बात क्लियर हुई। इसके बाद, इसके बाद आप ध्यान देना, इसकी कुछ एक्टिविटी ऐसी है, ठीक है, जो कि ऑक्सिन के एंटागोनिस्टिक है। ऑक्सिन क्या कर रहा था, ये एपिकल डोमिनेंस को प्रमोट कर रहा था, ठीक है। एपिकल डोमिनेंस मतलब ऑक्सिन एपिकल बड को प्रमोट कर रहा था और लेटरल बड को इनहिबिट कर रहा था, जबकि साइटोकाइनिन का जो एक्शन है वो बिल्कुल इसके उल्टा है। जैसे आप ये समझिए, देखिए ऑक्सिन क्या करता था, ऑक्सिन क्या करता था, ये लेटरल बड को इनहिबिट करता था, मतलब लेटरल बड को इनहिबिट करता था और, अ, we can say apical bud को प्रमोट करता था, एपिकल बड को प्रमोट करता था। जबकि जो साइटोकाइनिन है, सीके से मैं लिख रही हूँ, वो लेटरल बड को प्रमोट करता है और एपिकल बड को इनहिबिट करता है। तो इसका जो अगला इफेक्ट है साइटोकाइनिन का, मतलब to overcome the apical dominance, to overcome apical dominance, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप इसको समझना। अच्छा मुझे बताइए, ऑक्सिन का मैंने एक फंक्शन बताया था, ऑक्सिन का मैंने एक फंक्शन बताया था आपको कि ऑक्सिन क्या करता है। हमने बताया था कि ऑक्सिन ये, अ, लेटरल रूट फॉर्मेशन, ठीक है, लेटरल रूट फॉर्मेशन और एडवेंटिशियस रूट फॉर्मेशन, ठीक, बात को समझिए। एडवेंटिशियस रूट का मतलब किसी भी जगह से स्टेम कटिंग या अदर देन रेडिकल से अगर रूट बन रहा है तो उसको हम एडवेंटिशियस रूट कहते हैं। तो ऑक्सिन लेटरल रूट और एडवेंटिशियस रूट, ठीक है। तो इसी तरीके से साइटोकाइनिन क्या करता है, लेटरल शूट, याद रखना लेटरल शूट और एडवेंटिशियस शूट, एडवेंटिशियस शूट का फॉर्मेशन करता है। ये सारे के सारे फंक्शन बड़े के बड़े इंपॉर्टेंट। तो इतनी चीज आपके बुक में दिया हुआ है। पहला क्या है, new leaves, chloroplast in leaves, ठीक है। इसके अलावा क्या किया इसने, lateral shoots, lateral roots, okay. इसके अलावा मैंने अभी क्या बताया, to overcome the apical dominance. अगला फंक्शन इसका हम देखते हैं जो आपके एनसीईआरटी में दिया है, न्यूट्रिएंट मोबिलाइजेशन, न्यूट्रिएंट मोबिलाइजेशन, ठीक है, या इसी को हम लोग कहते हैं डिले सीनेसेंस। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सीनेसेंस को डिले करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बाय the, ये सीनेसेंस को कैसे डिले करता है, by mobilisation of nutrient, by mobilisation of nutrient. इसको एक साइंटिस्ट ने, रिचमैन, ने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसको हम रिचमैन लैंग एक्सपेरिमेंट कहते हैं। बस मैं बस इसको समझिएगा आप, कभी भूलेगा नहीं। तो ये क्या करता है एक्चुअली सिनेसेंस को ये कैसे डिले करता है। देखिए इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट कैसे किया, इन्होंने एक मीडियम लिया, यहाँ पे साइटोकाइनिन भर दिया, एक लीफ लिया या कोई भी प्लांट लिया, यहाँ पे इन्होंने, यहाँ पे इन्होंने एक लीफ रख दिया और यहाँ पे साइटोकाइनिन है, साइटोकाइनिन की प्रेजेंस में रखा एक बार और एक बार साइटोकाइनिन की एब्सेंस में रखा, ठीक है। तो यहाँ पे साइटोकाइनिन नहीं है, साइटोकाइनिन नहीं। इन्होंने देखा कि जिस लीफ को इन्होंने साइटोकाइनिन की प्रेजेंस में रखा है वो 36 आवर्स तक ग्रीन है, 36 आवर तक ग्रीन है, मतलब पेड़ से टूटने के बाद भी। और जिस लीफ में, जिस, जिस लीफ को साइटोकाइनिन की एब्सेंस में रखा है वो twenty four, within twenty four hours ही, विद इन 24 आवर्स ही वो येलो होने गई, हो गई, ठीक है, येलोइंग हो गई उसकी। तो इन्होंने इससे क्या कंक्लूजन निकाला, एक्चुअली होता क्यों क्या है, एक्चुअली होता ये है कि जो भी पार्ट, जो भी पार्ट जहाँ पे साइटोकाइनिन होते हैं, ठीक है, part with, part with cytokinin, जहाँ पे भी साइटोकाइनिन है, act as sink, act as sink, वो सिंक की तरह एक्ट है। प्लांट में जिस भी पार्ट में साइटोकाइनिन होता है वो सिंक की तरह एक्ट करते हैं। अब आपको पता है सिंक किसे कहते हैं, प्लांट का एक ये मेंटालिटी है, ये माइंड सेट है। आप ये ऐसा समझ सकते हैं कि वहाँ पे ये क्या है कि जहाँ भी सिंक है मतलब वहाँ पे फूड की ज़रूरत है, न्यूट्रिएंट की ज़रूरत है। तो क्या होगा कि part with cytokinin act as sink, और उसमें क्या होगा, वहाँ पे फोटो एसिमिलेट मूव करेंगे, ठीक है। फोटो एसिमिलेट मतलब फोटो एसिमिलेट का मतलब न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट उस पार्ट में मूव करेगा तो वो क्या करेगा, सिनेसेंस को डिले करेगा। मतलब जिसके पास भी न्यूट्रिएंट होगा तो वहाँ पे एजिंग क्यों आएगी, सिनेसेंस क्यों आएगा, तो सिनेसेंस को डिले करता है बाय न्यूट्रिएंट मोबिलाइजेशन। तो ये सारी चीज़ें आपके बुक में दी हुई हैं। और हाँ चलिए इसके मैं कुछ और एग्जाम्पल आपको और भी इंपॉर्टेंट रोल बता दे रही हूँ। इंपॉर्टेंट रोल और क्या है, एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, हालांकि आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया है, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिसमें बायोलॉजी एज अ पार्ट है वहाँ पे ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक है इटियोलेशन। इटियोलेशन का मतलब क्या है, इटियोलेशन का मतलब होता है क्लोरोप्लास्ट मैच्योरेशन। Chloroplast maturation. अब देखिए इटियोलेशन को प्रमोट करता है कौन, साइटोकाइनिन। कौन प्रमोट करता है, साइटो। देखिए होता क्या है, जो भी सन लविंग प्लांट है, जो भी सन लविंग प्लांट है उसको अगर आप डार्क में रख दोगे तो क्या हो जाएगा, क्या होगा बताइए, ये येलोइश हो जाएंगे, हो जाएंगे ना, येलोइश हो जाएंगे।
ठीक है, क्यों हो जाएंगे? क्योंकि जो सन लविंग प्लांट है वहाँ पे क्लोरोप्लास्ट अभी मैच्योर अगर नहीं हुआ है तो वो प्रोप्लास्टिड के रूप में होता है। प्रोप्लास्ट जैसे प्रो एम्ब्रियो कहते हो ना आप, इस तरीके से, लेकिन प्रोप्लास्टिड ही रह जाता है, डार्क में क्लोरोप्लास्ट का मैच्योरेशन नहीं हो पाता और वो वो प्लांट कैसा होता है, येलो होता है। अगर इसी सन लविंग प्लांट को आप वापस से किस में रख दोगे, सन में रख दोगे, तो प्लांट फिर से ग्रीन हो जाता है क्योंकि वहाँ पे क्लोरोप्लास्ट मैच्योर हो जाता है। ठीक है, लेकिन लेकिन इस येलो, देखिए सन लविंग प्लांट को अगर आपने डार्क में रखा तो वो येलो है, और ऐसे प्लांट को हम इटियोलेटेड प्लांट कहते हैं। क्या कहते हैं? इटियोलेटेड प्लांट, जहाँ पे क्लोरोप्लास्ट मैच्योर नहीं हुआ। इसी इटियोलेटेड प्लांट को, इसी इटियोलेटेड प्लांट को अगर आप फिर से सन में रख दोगे तो ये फिर से ग्रीन हो जाएगा। ठीक है, फिर से ग्रीन हो जाएगा क्योंकि क्लोरोप्लास्ट मैच्योर हो जाएगा। लेकिन इसको आप सन में ना रख के, दूसरा रास्ता इसका है कि इसको आप एक्सोजिनस साइटोकाइनिन दे दो तो भी ये ग्रीन हो जाएगा। तो भी क्या हो जाएगा, ये ग्रीन। मतलब, मतलब साइटोकाइनिन क्या कर रहा है, वो क्लोरोप्लास्ट मैच्योरेशन में हेल्प करता है, वो सनलाइट को रिप्लेस करता है, जो सनलाइट की रिक्वायरमेंट है उसको रिप्लेस कर रहा है। इस पूरी प्रोसेस को कहते हैं इटियोलेशन। तो इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, इसको हम इटियोले, हाँ एक और इसका लास्ट रोल मैं बता दूं कि ये सेल्फ लाइफ पीरियड को इंक्रीज करता है, सेल्फ लाइफ पीरियड। अब ये आप कहोगे कि मैम ऐसा क्यों बता रही हैं आप, बहुत देखिए कुछ भी हो सकता है, क्वेश्चन आ सकता है। सेल्फ लाइफ पीरियड का मतलब जो भी आप कभी कुछ लीफी वेजिटेबल्स देखते हो ना, स्टोर हाउस वगैरह में लीफी वेजिटेबल्स स्टोर करके रखा रहता है, तो वहाँ पे उसकी जो फ्रेशनेस है, फ्रेशनेस को, फ्रेशनेस उसकी कम ना हो जाए, इसकी वजह से उसको सेल्फ लाइफ का मतलब स्टोरेज पीरियड, ठीक है, तो साइटोकाइनिन का छिड़काव कर दिया जाता है जिसकी वजह से उसकी सेल्फ लाइफ इंक्रीज हो जाती है। This is, this is all about the cytokinin. पहला new leaves formation, chloroplast formation, ठीक है। इसके अलावा हमने आपको बताया एपिकल डोमिनेंस, ठीक है, ओवरकम करने के लिए। और क्या बताया मैंने आपको, मैंने बताया आपको ये क्लोरोप्लास्ट के मैच्योरेशन में, इटियोलेशन में, ठीक है, एपिकल डोमिनेंस को ओवरकम, लेटरल शूट, लेटरल रूट्स, ठीक है, सॉरी लेटरल शूट और लेटरल एडवेंटिशियस शूट, ठीक है। इसके अलावा हमने आपको बताया सिनेसेंस को डिले करने में by mobilisation of the nutrients. अब हम लोग देखते हैं इथाइलिन्स। इथाइलिन बहुत ही इम्पॉर्टेंट हार्मोन है, this is the gaseous hormone. इसका, इस हमने कहा था कि ये दोनों कैटेगरी में आता है, ग्रोथ प्रमोटर्स में भी और ग्रोथ इनहिबिटर में, लेकिन लार्जली इसका जो एक्शन है वो ग्रोथ प्रमोटिंग एक्शन है। अब ये देखिएगा, इसका सबसे इम्पॉर्टेंट फंक्शन है ट्रिपल रेस्पॉन्स। आपकी बुक में ही छुपा है ये, आपके बुक में ही छुपा है, लेकिन आप इसको पढ़ नहीं पाते हो। तो आप इसको पढ़ते तो हो लेकिन आप इस, इसको, इसको, इसका जो टर्म है वो नहीं पता आपको। ट्रिपल रिस्पॉन्स का मतलब ये डाइकॉट सीड में, और डाइकॉट सीड में ये पी सीडलिंग में, एक ही सीड में ये तीन तीन एक्शन, तीन तीन काम है इसका ट्रिपल रिस्पॉन्स में। पहले देखिए, पहला क्या करता है, horizontal growth of seedling, horizontal growth of seedling मतलब सीडलिंग की हॉरिजॉन्टल ग्रोथ को प्रमोट करता है। ठीक है, बुक सामने रखिएगा, देखते रहिएगा आप। दूसरा क्या है, swelling of axis, swelling of axis of seedling. और तीसरा है apical hook formation, apical hook formation. तो ठीक है, एक ही सीड में तीन तीन काम, इसी को हम कहते हैं ट्रिपल रिस्पॉन्स। तो इथाइलिन का सबसे पहला। दूसरा फंक्शन इथाइलिन का क्या है, देखते जाएगा देखते जाएगा, ठीक है, एकदम अच्छे से इसको समझना है आपको। इथाइलिन का नेक्स्ट फंक्शन है फ्रूट राइपेनिंग। फ्रूट राइपेनिंग आपको पता है फ्रूट राइपेनिंग के लिए इथाइलिन जरूरी। और, और याद रखना, ये फ्रूट राइपेनिंग के दौरान इथाइलिन रेस्पिरेशन की प्रोसेस को काफ़ी इंक्रीज कर देता है, ठीक है ना। इथाइलिन की वजह से फ्रूट राइपेनिंग के दौरान रेस्पिरेशन की प्रोसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ जाती है और इसी को हम कहते हैं respiratory climacteric. Respiratory climacteric, respiratory climacteric कौन कराता है, इथाइलिन। मतलब increase in the rate of respiration during the ripening of fruit is called as respiratory climacteric and this is due to the large, uh, large amount of production of production of large amount of ethylene। ठीक है, तो इथाइ पहला हो गया, ठीक है, भाई क्या है ट्रिपल रिस्पॉन्स, फ्रूट राइपेनिंग। इसके अलावा क्या है, ध्यान से समझते हैं, ये क्या करता है पीनट सीड में, ये सॉरी इतना जानते रहिए आप, पीनट सीड में जर्मिनेशन को प्रमोट करता है। देखिए पीनट सीड जर्मिनेशन, अब आप यहाँ पे ध्यान, सीड जर्मिनेशन के लिए मोस्टली तो कौन है, सीड जर्मिनेशन के लिए मोस्टली जिब्रेलिक एसिड है, लेकिन अब अलग से पीनट सीड आ जाए तो आपको याद रखना है that is ethylene. ये और इसका फंक्शन क्या है, ये सीड डॉर्मेंसी और बड डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है, seed dormancy and bud dormancy को ब्रेक करता है, ठीक है। ये <coughs> seed dormancy and bud dormancy. इसके अलावा ये क्या करता है, पोटैटो में स्प्राउटिंग को प्रमोट करता है, पोटैटो में स्प्राउटिंग को प्रमोट करता है। सब कुछ आपकी बुक में दिया हुआ है, मैं एक बार सामने से पढ़ा दूं, आप इसको समझ लीजिएगा। इसके अलावा ये क्या करता है, ये रूट हेयर्स, रूट हेयर्स का फॉर्मेशन करता है, रूट, अ, के ग्रोथ को प्रमोट करता है। अगर ये रूट हेयर का फॉर्मेशन करता है तो इंक्रीज अब्जॉर्प्शन के सरफेस एरिया को इन, ये क्या करता है, इंक्रीज करता है, ठीक है। इसके अलावा ये क्या करता है, डीप वाटर राइस प्लांट जो होते हैं, डीप वाटर राइस प्लांट, ये सब कुछ इथाइलिन का फंक्शन है। डीप वाटर राइस प्लांट में petiole, petiole and internodal elongation करता है। आपको पता है जो इंटरनोडल इलोंगेशन, इंटरनोडल एलोंगेशन कहने का मतलब जो काफ़ी अंदर पानी में जो राइस के प्लांट होते हैं उनमें अगर इथाइलिन दे दिया जाए तो वो क्या करता है, काफ़ी तेज़ी से इनका इंटरनोडल एलोंग, ताकि जो पौधे हैं उनके पेटियोल और ये सारी जो चीज़ें हैं, जो पार्ट हैं एपिकल पार्ट, वो पानी से बाहर आ जाए, ठीक है। तो इथाइलिन का इतना ज़्यादा रोल है। और इसके बाद भी अभी भी आप ध्यान देना, हमने अभी आपको बताया था कि पाइनएप्पल में फ्रू फ्लावरिंग को और फ्लावरिंग को कौन-कौन प्रमोट करता है, ऑक्सिन भी और इथाइलिन भी, ठीक है। तो पाइनएप्पल में फ्लावरिंग को कौन प्रमोट करता है, इथाइलिन भी प्रमोट करता है, ठीक है। इसके बाद थिनिंग प्रमोट करता है ये कॉटन, कॉटन, चेरी और वॉलनट में, ठीक है, चेरी एंड वॉलनट में। इसके अलावा ये क्या करता है, कुकुम्बर में thinning of cotton, cherry and walnut. Cucumber में ये फीमेल सीड को सेक्स रिवर्सल, ठीक है, सॉरी सेक्स रिवर्सल छोड़ दीजिए, इन कुकुम्बर ये क्या करता है, फीमेल फ्लावर, फीमेल फ्लावर को प्रमोट करता है। अगर फीमेल, क्योंकि फीमेल फ्लावर ही तो आगे चल के फ्रूट बनाएगा, तो फ्रूट क्रॉप यील्ड काफ़ी बढ़ जाती है। तो in cucumber it promote female flowering, ठीक है, फीमेल फ्लावरिंग, ओके। और भी, और भी फंक्शंस हैं यहाँ पे, जैसे यहाँ पे और दिया है आपको कि ये, अम, ये क्या करता है, टोमेटो और एप्पल में फ्रूट, हाँ, और इसका जो, इसका जो केमिकल फॉर्म है वो है इथेफॉन, इथेफॉन। अब आप ध्यान दीजिएगा, इथेफॉन इसका केमिकल फॉर्म है, जो आप इसको, आ, इथेफॉन क्या होता है, उसको एक्यूअस सोल्यूशन में मिला के उसका छिड़काव करेंगे अगर आप प्लांट पे, तो यहाँ से इथाइलिन धीरे धीरे स्लोली रिलीज होता है और वो प्लांट में जाके अपना एक्शन करता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो इथाइलिन है उसका भी काफ़ी, मतलब हम कह सकते हैं बहुत ही ब्रॉड कैटेगरी में इसका जो फंक्शन है, हमने देखा कि इसने क्या किया, ट्रिपल रिस्पॉन्स किया, क्लाइमेक्टिक रेस्पिरेशन को प्रमोट करता है, ठीक है, फ्रूट राइपनिंग को प्रमोट करता है, और फ्रूट राइपनिंग के दौरान जो रेस्पिरेशन की रेट क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। ट्रिपल रिस्पॉन्स समझ में आया, ठीक है। इसके अलावा हमने देखा ये पीनट में सीड जनरेशन को प्रमोट करता है, सीड और बड डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है, पोटैटो में स्प्राउटिंग को प्रमोट करता है, ठीक है, और रूट हेयर फॉर्मेशन को प्रमोट करता है। इसके अलावा हमने देखा कि ये जो डीप वाटर राइस है उसमें पेटियोल और इंटरनोडल एलोंगेशन को प्रमोट करता है, कुकुम्बर में फीमेल फ्लावरिंग को प्रमोट करता है, कॉटन, चेरी और वॉलनट की थिनिंग को प्रमोट करता है। ऐसा देखा गया है कि जो इथाइलिन ट्रीटेड टोबैको प्लांट होते हैं ना, वो लेस निकोटीन वाले होते हैं। क्या होते हैं? लेस निकोटीन वाले। तो ये सब आपकी बुक में नहीं है, तो जितना है उतना मैंने आपको बता दिया है, इसको आप बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। अगला है एब्सिसिक एसिड। एब्सिसिक एसिड, अब देखिए एब्सिसिक एसिड को हमने आपको बताया था, बस आप ये समझिए ये क्या है, कैरेटोनॉइड्स है ना, इसका नेचर क्या है, कैरेटोनॉइड। ये ग्रोथ इनहिबिटिंग एक्टिविटी को प्रमोट करता है, ये मैंने आपको बताया था, ग्रोथ इनहिबिटिंग एक्टिविटी। अब एक चीज़ आप ये समझना कि जो एब्सिसिक एसिड है, एब्सिसिक एसिड का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, ये क्या करता है, सीड डॉर्मेंसी को प्रमोट करता है। क्या करता है, सीड डॉर्मेंसी। इसके अलावा एब्सिसन, अच्छा सीड डॉर्मेंसी और सीड जर्मिनेशन में इसका रोल हमने आपको बताया था जिब्रेलिक एसिड के अगेंस्ट है। जिब्रेलिक एसिड सीड जर्मिनेशन को प्रमोट करता है, हमने इसे बताया था ना, gibberellic acid seed seed germ dormancy को रोकता है, ठीक है, और सीड जर्मिनेशन को प्रमोट करता है। जबकि एब्सिसिक एसिड क्या करता है, एब्सिसिक एसिड सीड डॉर्मेंसी को प्रमोट करता है और सीड जर्मिनेशन को रोकता है। हम एब्सिसिक एसिड को स्ट्रेस हार्मोन भी कहते हैं। स्ट्रेस हार्मोन क्यों कहते हैं, क्योंकि हमें पता है ये स्टोमेटल क्लोजिंग को प्रमोट करता है। स्टोमेटल क्लोजिंग, हम देखिए जैसे ही वाटर की कमी होगी, वाटर की कमी, तो वाटर की कमी प्लांट के लिए स्ट्रेस सिचुएशन है ना, वाटर की कमी होगी तो तुरंत से स्टोमेटा को क्लोज करवा देगा, और स्टोमेटा को अगर क्लोज करवा दिया तो क्या होगा, इसको हम कहेंगे कि ये एक स्ट्रेस हार्मोन इसको हम कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा एब्सिसन, देखिए एब्सिसन कैसे करवाता है ये, एब्सिसन कैसे करवाता है, देखिए आपको पता है एब्सिसन का मतलब फॉलिंग ऑफ, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये लीफ है, अब इस लीफ को गिरना है, इसका एब्सिसन होना है। अगर इस लीफ का एब्सिसन होना है, लीफ, लीफ स्टेम से कैसे जुड़ाता है, इसको हम कहते हैं पल्विनस। क्या कहते हैं, पल्विनस, ठीक है। पल्विनस टूटता है। अब अब होता क्या है, होता क्या है, जो इनक्री जैसे increase abscisic acid in pulvinus, pulvinus में जब एब्सिसिक एसिड, एब्सिसिक एसिड क्या करता है, या हम कह सकते हैं कि एब्सिसिक एसिड, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एब्सिसिक एसिड ये suberin deposition in pulvinus, suberin deposition in pulvinus, pulvinus region में सुबेरिन डिपोजिशन को प्रमोट करता है। जब यहाँ पे सुबेरिन डिपोजिशन होने लग जाएगा, एकदम ध्यान से इसको समझना, तो सुबेरिन क्या है, this is impervious to gases and nutrients. तो यहाँ पे गैसेस और न्यूट्रिएंट्स का एक्सचेंज, या हम कह सकते हैं यहाँ से लीफ में नहीं जा पाएगा, है कि नहीं। तो बताइए कि लीफ क्या हो जाएगी, फॉल हो जाएगी, गिर जाएगी, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, एब्सिसन। एक लास्ट चीज़ है, इसको मैं आपको बता दूं कि abscisic acid prevent precocious germination, prevent precocious germination and vivipary, and vivipary. Vivipary का मतलब क्या है इसको आप समझ लीजिए। तो देखिए सारे के सारे पॉइंट्स बड़े आसान हैं, समझते जाइएगा। आपको पता है कि प्रिकॉशियस जर्मिनेशन का मतलब क्या होता है? प्रिकॉशियस जर्मिनेशन, जैसे मान लीजिए प्लांट है, प्लांट के, अ, पे जो फ्रूट होते हैं, फ्रूट के अंदर ही जो सीड है उनका जर्मिनेशन, अगर, अगर सीड का जर्मिनेशन फ्रूट के अंदर ही हो, मतलब सीड जर्मिनेशन इनसाइड, नोट कर रहे हैं तो कर लीजिए, ज़िंदगी में काम ही देगा, किसी अदर एग्जाम में भी काम आएगा। मेडिकल एग्जाम के बाद अगर आप मेडिकल पास कर लिए तब तो ज़रूरत नहीं है इसकी, नीट पास कर लिए तो, हालाँकि अगर आप कोई और एग्ज़ाम लिखते हैं तो ज़रूर काम आ जाता है, ठीक है, क्योंकि लाइफ साइंसेस में आपको बॉटनी भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। तो देखिए प्रिकॉशियस जर्मिनेशन का मतलब ये है seed germination inside the fruit, इसको हम क्या कहते हैं, प्रिकॉशियस जर्मिनेशन। और, और, और क्या होता है, विविपैरिटी का मतलब क्या है कि जर्मिनेटेड सीड अगर प्लांट के ऊपर प्रेजेंट है तो इस प्रोसेस को हम विविपैरिटी कहते हैं, ठीक है ना। मतलब ये, अ, विविपैरिटी का मतलब इस प्लांट के पास फ्रूट भी उसके पेड़ पे है और उसका बच्चा भी उसके पेड़ पे है, ठीक है ना। कहने का मतलब फ्रूट का जो जर्म, सीड जर्मिनेशन है वो भी उसमें लगा हुआ है, तो इस प्रोसेस को हम विविपैरिटी कहते हैं। ऐसा देखा गया है, आप विविपैरिटी कहाँ देखने को मिलता है आपको, जो वो क्या होते हैं, हम्म, हेलोफाइटिक प्लांट्स होते हैं, अ, क-, कौन से जहाँ पे वो रेस्पिरेशन होता है, लेकिन, अ, मेरे दिमाग में अभी नहीं आ रहा है, मैं अभी तो सोच के बताती हूँ। तो देखिए जहाँ पे ना बहुत ही, अ, वाटर काफ़ी ज़्यादा होता है, तो अरे वो कौन सा प्लांट है आपके एनसीईआरटी फर्स्ट में भी दिया हुआ है। तो जहाँ पे प-, ऐसे प्लांट जहाँ पानी काफ़ी ज़्यादा है ना, तो वहाँ पे ये देखने को मिलता है विविपैरिटी, ठीक है। विविपैरिटी इसलिए क्योंकि पानी में जर्मिनेशन तो हो नहीं पाएगा, इसलिए पहले से ही सीड जर्मिनेशन, अ, प्लांट के ऊपर ही सीड जो है इन फ्रूट के इनसाइड ही जर्मिनेट होके नीचे आता है, फिर तुरंत से वो प्लांट बनाता है। अरे वो <clears throat> दिमाग में है तुरंत, आ, आ नहीं रहा है। तो देखिए होता क्या है यहाँ पे, प्रिकॉशियस जर्मिनेशन को रोकता है। ये क्या करता है, प्रिकॉशियस जर्मिनेशन को रोक। ऐसा देखा गया है कि जिन एम्ब्रियो में एब्सिसिक एसिड नहीं होता है वहाँ पे प्रिकॉशियस जर्मिनेशन हो जाते हैं, ठीक है। तो अब, अब हम लोग देखते हैं, ये था एब्सिसिक एसिड। अब आपने देखा कि हॉर्मोन्स के रोल, हॉर्मोन्स के रोल जो हैं वो काफ़ी, आपने देखा कि कुछ ऐसे हॉर्मोन्स हैं, कुछ ऐसे हॉर्मोन्स हैं जहाँ पे आपको, आ, हम कह सकते हैं कि आपको जो रोल देखने को मिलता है एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक भी देखने को मिलता है, इंडिविजुअलिस्टिक रोल भी है, इंडिविजुअल, इंडिविजुअल रोल भी है, कॉम्प्लीमेंट्री रोल भी है, सिनर्जिस्टिक रोल भी है, ठीक है। जैसे एंटागोनिस्टिक में आपने एपिकल डोमिनेंस देखा, देखा ना। एपिकल डोमिनेंस का मतलब हमने आपको बताया कि जो साइटोकाइनिन और एपिकल डोमिनेंस को ओवरकम करता है, ठीक है, एंटागोनिस्टिक रोल है ये, साइटोकाइनिन एपिकल डोमिनेंस को ओवरकम करता है। ऑक्सिन के एंटा सीड जर्मिनेशन, सीड डॉर्मेंसी वाला रोल बताया मैंने। सिनर्जिस्टिक रोल जो एक जैसा रोल है, जैसे पाइनएप्पल में फ्लावरिंग को प्रमोट कौन कौन करता है, ऑक्सिन और इथाइल, जिब्रेलिक एसिड, ठीक है, सॉरी ऑक्सिन और इथाइलिन, ऑक्सिन और इथाइलिन, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमने हार्मोन में देखा। आगे हम लोग देखते हैं photoperiodism और vernalization. तो अगला जो टॉपिक है इसको ध्यान से आप देखिएगा, photoperiodism एंड vernalization. तो फर्स्ट हम लोग देखते हैं photoperiodism. photoperiodism नाम से तो ऐसा लग रहा है कि this is only the duration of light, केवल लाइट ड्यूरेशन होगी जो कि फ्लावरिंग को अफेक्ट करती है, लेकिन ऐसा नहीं है। मेरी बात बहुत अच्छे से समझना। photoperiodism का मतलब है किसी भी प्लांट में फ्लावरिंग के लिए रिलेटिव ड्यूरेशन, मतलब जो लाइट और डार्क है दोनों की ड्यूरेशन की जो आ, हम कह सकते हैं दोनों ड्यूरेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मतलब this is not only the light duration which is important for the flowering, but it is dark duration also important, ठीक है। डार्क ड्यूरेशन भी उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना कि लाइट ड्यूरेशन इंपॉर्टेंट है। तो हम कह सकते हैं कि जो photoperiodism है, photoperiodism में लाइट और डार्क ड्यूरेशन दोनों चाहिए किसी भी प्लांट को आ, क्या करने के लिए, फ्लावरिंग करने के लिए। इसको सबसे पहले फर्स्ट इसको ऑब्जर्व किया था, सबसे पहले इसको ऑब्जर्व किया था <coughs> या स्टडी किया था, फर्स्ट इस, इसको स्टडी किया था गार्नर एंड एलार्ड ने, ठीक है ना, studied by Garner and Allard, Garner and Allard in Maryland mammoth, Maryland mammoth. अब आप कहोगे ये कौन सा हाथी के दांत जैसा मैमथ, मैं नहीं बताऊंगी इसके बारे में, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा मैमथ का मतलब क्या है, कहीं पे आपने इसका नाम सुना है, ठीक है। Maryland mammoth is a mutant variety of tobacco, it is a mutant variety of tobacco, ये टोबैको की एक म्यूटेंट वैरायटी। तो सबसे पहले गार्नर और एलार्ड ने photoperiodism को सबसे पहले कहाँ पे स्टडी किया था, कहाँ पे स्टडी किया था, that is in the Maryland mammoth. अब आप देखिए लाइट और डार्क ड्यूरेशन के बेसिस पे प्लांट को हम लोगों ने तीन पार्ट में डिवाइड किया है। एक है एल डी पीज, दूसरा है एस डी पीज, ठीक है, और तीसरा है day neutral plants. Day neutral plants. L D P का मतलब क्या होता है? लॉन्ग डे, ठीक है, long day plants. This is the short day plants, okay. Long day plants, long day plants को हम लोग और क्या कहते कह सकते हैं? शॉर्ट नाइट प्लांट्स। लेकिन कहने में अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है, हम यहाँ पे इसलिए क्योंकि photoperiodism नाम दिया, मतलब लाइट ड्यूरेशन को हम लोग लेके चल रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हम लॉन्ग डे प्लांट्स कहते हैं, ठीक है। Long day plants, short day plants and day neutral plants. Long day plants का मतलब इनको लाइट, इनको जो लाइट है वो क्रिटिकल पीरियड से ज़्यादा। अब आप कहेंगे क्रिटिकल पीरियड क्या है, एक्चुअली क्या होता है, <coughs> सॉरी हाँ, तो मैं कहाँ थी, जो लॉन्ग डे प्लांट्स है, लॉन्ग डे प्लांट्स में जो लाइट की ड्यूरेशन है, लाइट की ड्यूरेशन ज़्यादा होनी चाहिए। अच्छा, लॉन्ग डे प्लांट्स के नाम क्या क्या हैं, जैसे वीट हो गया, ठीक है, रेडीज हो गया, ये सब क्या हैं, लॉन्ग डे प्लांट्स हैं। तो लॉन्ग डे प्लांट्स में जो लाइट ड्यूरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा होनी चाहिए as compare to short day plants. Long day plants में जो लाइट ड्यूरेशन है वो क्रिटिकल लेंथ से ज़्यादा होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए this is the critical duration, जिसको हम 12 आवर्स या हम इसको हम क्या कह सकते हैं, this is the critical duration, critical duration, critical duration. अब मान लीजिए ये कोई एक लॉन्ग डे प्लांट है, ठीक है, तो यहाँ पे जो लाइट ड्यूरेशन है वो क्रिटिकल ड्यूरेशन से ज़्यादा होगी, तभी यहाँ पे फ्लावरिंग होगा। डायग्राम आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, डायग्राम दिया हुआ है, इसको मैं डायग्राम को तो यहाँ पे मैं नहीं बना पाऊंगी, बस आपको ऐसे समझा दे रही हूँ, ठीक है। लॉन्ग डे प्लांट्स में फ्लावरिंग के लिए जो लाइट ड्यूरेशन है वो ज़्यादा चाहिए, शॉर्ट डे प्लांट्स में डार्क ड्यूरेशन ज़्यादा चाहिए, ठीक है। मतलब हम कह सकते हैं कि अगर ये शॉर्ट डे प्लांट मैं बना दूँ इसी तरीके से, तो यहाँ पे डार्क जो ड्यूरेशन है वो ज़्यादा चाहिए। तो this is the dark duration, critical length से, क्रिटिकल ड्यूरेशन से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। डे न्यूट्रल प्लांट्स में लाइट और डार्क का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। जैसे शॉर्ट डे प्लांट्स में क्या हो गया, टोबैको हो गया, जैंथियम हो गया, ठीक है, टोबैको हो गया, जैंथियम हो गया। डे न्यूट्रल प्लांट में कौन है, डे न्यूट्रल प्लांट में आपका टोमेटो आएगा, कॉटन आएगा, सनफ्लावर आ जाएगा, ठीक है। This is the tomato, cotton and sunflower, ठीक है। तो this is all about the long day plants, short day plants and day neutral plant. अब हमें ये जानना है, आप बहुत ध्यान से इस चीज़ को समझना कि मैंने अभी अभी आपको बताया कि जो long day plant, short day plant है, जो भी प्लांट है, केवल जो हम कह सकते हैं लाइट ड्यूरेशन वही इम्पॉर्टेंट नहीं होता, इसके, इसके लिए डार्क ड्यूरेशन भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल आपको बता रही हूँ, एक एग्जाम्पल है एक एग्जाम्पल है जैंथियम, ठीक है, क्या है? जैंथियम, ठीक है। इसमें एक साइंटिस्ट थे Hamner and Bonner, Hamner and Bonner. Hamner and Bonner ने क्या किया, क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट किया जिसको नाइट ब्रेक एक्सपेरिमेंट कहते हैं, नाइट ब्रेक एक्सपेरिमेंट। ये जैंथियम क्या है? शॉर्ट डे प्लांट है, नाइट ब्रेक एक्सपेरिमेंट, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया कि शॉर्ट डे प्लांट लिया, ठीक है, शॉर्ट डे प्लांट है। यहाँ पे इन्होंने देखा कि लाइट को अगर क्रिटिकल सॉरी डार्क ड्यूरेशन ज़्यादा रखा तो यहाँ पे फ्लावरिंग हो गई। क्या हुई? फ्लावरिंग हुई, ठीक है। ये dark duration, this is the duration of dark. लेकिन इन्होंने देखा, इन्होंने देखा कि यहाँ पे मतलब फ्लावरिंग के लिए, फ्लावरिंग के लिए जैंथियम को डार्क ड्यूरेशन ज़्यादा चाहिए और लाइट की ड्यूरेशन कम होनी चाहिए, लाइट की ड्यूरेशन कम होनी चाहिए। इन्होंने ये देखा कि इस जैंथियम के डार्क ड्यूरेशन को अगर फ्लैश ऑफ लाइट से ब्रेक कर दिया जाए, flash of light, flash of light मतलब बहुत ही सेकंड के लिए, ठीक है ना, हम कह सकते हैं अगर इसको ब्रेक कर दिया इन्होंने तो इन्होंने देखा यहाँ फ्लावरिंग नहीं हुई, फ्लावरिंग नहीं हुई। अगर फ्लावरिंग नहीं हुई that means कि यहाँ पे जो डार्क ड्यूरेशन है वो ब्रेक हो गया, सेकंड के लिए ही ब्रेक हुआ लेकिन ब्रेक हुआ। That means कि जो डार्क की ड्यूरेशन है वो अनइंटरप्टेड होनी चाहिए। अब मेरी बात एकदम ध्यान सुनना, light duration, light duration interrupted हो सकती है लेकिन डार्क ड्यूरेशन कैसी होनी चाहिए? अनइंटरप्टेड होनी चाहिए। तो एक चीज़ ये आप ध्यान देना कि लाइट ड्यूरेशन और डार्क ड्यूरेशन दोनों का अपना इम्पॉर्टेंस है फ्लावरिंग के लिए। तो इसको नाइट ब्रेक एक्सपेरिमेंट किसमें परफॉर्म किया गया था? जैंथियम में। ओके, किसने परफॉर्म किया था? हैमनर एंड बोनर में, बोनर, ठीक है। अब देखिए होता क्या है, होता ये है कि जब कोई भी प्लांट, आप जानते हैं कि फ्लावरिंग से पहले प्लांट के जो शूट एपेक्स हैं, ठीक है ना, शूट एपेक्स मॉडिफाई हो जाते हैं ना, किसमें, फ्लावर बना लेते हैं, ठीक है, क्या बनाते हैं, फ्लावरिंग पार्ट में ये मॉडिफाई हो जाते हैं। लेकिन ऐसा माना, ये चीज़ आप जानते रहिएगा कि जो लाइट या लाइट ड्यूरेशन को जो रिसीव करता है वो कौन होता है, लीफ होता है। क्या होता है, लीफ। मतलब जो लाइट को रिसीव करेगा, लाइट को रिसीव करने वाला पार्ट कौन होता है, लीफ। और लीफ में, लीफ से कुछ ऐसे हार्मोनल सब्सटेंसेस सिक्रीट होते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये हम कह सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपके बुक में सीधे सीधे photoperiodism का पेज नंबर 252 पे खोल लीजिएगा कि यहाँ पे ऐसा देखा गया है कि हार्मोनल सब्सटेंसेस कुछ हाइपोथेटिकल हार्मोनल सब्सटेंस होते हैं जो लीफ में प्रोड्यूस होते हैं। हाइपोथेटिकल, हाइपोथेटिकल का मतलब अभी तक इनको आइसोलेट नहीं किया गया है, ठीक है, ये एज्यूम कर लिया गया है कि ऐसा कोई हाइपोथेटिकल हार्मोनल सब्सटेंस होता है, हार्मोनल सब्सटेंस जो लीफ में प्रोड्यूस होता है और लीफ में प्रोड्यूस होता है जो फ्लावरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और उसका नाम है दैट इज़ द फ्लोरिजन। क्या नाम है? फ्लोरिजन। तो बताइए फ्लोरिजन का साइट ऑफ प्रोडक्शन क्या है? दैट इज़ द लीफ, और लीफ ही है जो फोटो पीरियड को रिसीव करता है, ठीक है, लीफ फोटो पीरियड को रिसीव करता है और लीफ से ये फ्लोरिजन कहाँ जाता है? सूट एपिसिस को जाता है, तब जाके वहाँ पे फ्लावरिंग को प्रमोट करता है, ठीक है। बात को एकदम अच्छे से समझना है। तो ये है photoperiodism. photoperiodism का मतलब, और photoperiodism को रिप्लेस करने वाला हमने आपको बताया था लॉन्ग डे प्लांट्स में लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ लाइट चाहिए, लेकिन अगर लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ लाइट ना देके, ठीक है, यहाँ पे अगर जिब्रेलिक एसिड भी दे दिया जाता है तो भी यहाँ पे फ्लावरिंग हो जाती है। अगला टर्म है vernalization. vernalization, vernalization का मतलब क्या है? लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट, ठीक है, low temperature treatment for flowering, low temperature treatment for flowering मतलब फ्लावरिंग के लिए टेम्परेचर काफ़ी लो चाहिए। इसको सबसे पहले, इसको सबसे पहले ऑब्जर्व किया था, इसको सबसे पहले ऑब्जर्व किया था लाइसेंको ने, ठीक है ना, और इसको सबसे पहले डिस्क्राइब किया था, ठीक है, क्लिप पार्ट ने, क्लिप पार्ट, फ्लिपकार्ट नहीं, क्लिप पार्ट, ठीक है, क्लिप पार्ट ने इसको डिस्क्राइब किया था। क्लिप पार्ट क्या कर रहे थे, ये वीट वेराइटी पे, वीट वेराइटी पे अपना एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, वीट वेराइटी पे अपना एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। पहले समझिए vernalization है क्या। वीट वेराइटी पे अपना एक्सपेरिमेंट करते थे, इन्होंने देखा वीट की दो वेराइटी है, एक है विंटर वेराइटी, ठीक है, विंटर वेराइटी, और दूसरा है स्प्रिंग वेराइटी। दूसरा क्या है? Spring variety. विंटर वेराइटी वाली जो वीट होती है, आप देखेंगे गेहूं की दो प्रकार की प्रजातियां होती हैं, एक जो है ऑटम के एंड में उगाया जाता है, ठीक है, उसको ग्रो कराया जाता है, और फ्लावरिंग और सीड प्रोडक्शन वही मार्च अप्रैल में होता है, ठीक है। और हम तो विंटर, उसको हम विंटर वैरायटी कहते हैं। एक स्प्रिंग सीजन में ही ग्रो कराया जाता है और फ्लावरिंग भी सेम उसी टाइम होती है जिसमें जहाँ पे जिस टाइम विंटर वैरायटी में होती है, ठीक है। तो विंटर वैरायटी को सो किया जाता है, ठीक है, या हम कह सकते हैं इसको ग्रो कराया जाता है इन विंटर और At the end of autumn, at the end of autumn, ठीक है, ऑटम के दौरान इसको या ऑटम के एंड में इसको उगाया जाता है। और इसमें फ्लावरिंग कब होती है, ठीक है, समर में। फ्लावरिंग कब होती है, समर, मतलब समर में इसको हार्वेस्ट कर लिया जाता है। स्प्रिंग को सो किया जाता है, इसको भी, आ, इसके बीज को, आ, कब सो किया जाता है, स्प्रिंग में, ठीक है ना, स्प्रिंग में। अब आप जानते हो स्प्रिंग क्या है, वो फरवरी मार्च वाला ड्यूरेशन, ठीक है, और इसको समर में हार्वेस्ट कर लिया जाता है। अब आप ये ध्यान देना, अब ये आप ध्यान देना कि हुआ क्या, विंटर वेराइटी में वेजिटेटिव फेज काफ़ी लंबा हो जा रहा है, वेजिटेटिव फेज काफ़ी लंबा हो जा रहा है ना। विंटर मतलब ऑटम से लेके ये आपका इस टाइम में जो आप, आपका ये और नवंबर दिसंबर, उसके बाद ये काफ़ी लंबा हो जा रहा है इसका वेजिटेटिव फेज। अगर इस विंटर वेराइटी वाले सीड को, अगर इस विंटर वेराइटी वाले सीड को लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट दे दिया जाता है, ठीक है, इसको विंटर वैरायटी वाले सीड को लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट दे दिया जाता है, तो वो स्प्रिंग वैरायटी वाले सीड की तरह बिहेव करने लग जाता है। कहने का मतलब विंटर वैरायटी वाले सीड को अगर लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट दे दिया गया और आप उसे अब स्प्रिंग में डालिए, ठीक है ना, तब वो स्प्रिंग वैरायटी वाले जैसा सीड हो जाएगा। मतलब वो स्प्रिंग में उसको बोइए खेत में और इसका जो हार्वेस्टिंग करिए वो समर में। मतलब हमने क्या किया, vernalization से हमने, हमने क्या किया, ध्यान से देखिए, vernalization से हमने वेजिटेटिव फेज को तो पूरी तरह से कम कर दिया, वेजिटेटिव फेज को बहुत छोटा कर दिया। दूसरा क्या हुआ, अर्ली फ्लावरिंग कराया, ठीक है ना, रिप्रोडक्टिव फेज को हमने काफ़ी तेज़ी से बढ़ा दिया। इसके अलावा कोल्ड ट्रीटमेंट की वजह से, कोल्ड ट्रीटमेंट की वजह से दे आर दे वो फंगल कुछ माइक्रोबियल इन्फेक्शन के, के लिए रेजिस्टेंट भी होते हैं, क्योंकि आपने कोल्ड टेम्परेचर दिया है तो वहाँ पे माइक्रोब के इन्फेक्शन, क्योंकि फंजाई कहाँ ग्रो करता है, हॉट ह्यूमिड एरिया में, ठीक है, हॉट ह्यूमिड वेदर में। तो हम कह सकते हैं कि इसके बड़े फ़ायदे हैं, ठीक है। इसके फ़ायदे क्या हैं, हम बाई एनुअल प्लांट्स को मोनो एनुअल प्लांट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ढेर सारे एग्जाम्पल हैं आपके बुक में दिया हुआ है, इसको आप समझ लीजिएगा। तो देखिए आप, आप NCERT ज़रूर रीड कर लीजिएगा। पूरा मतलब यही है कि vernalization का मतलब है लो टेम्परेचर। हाँ, और ये भी देखा गया, ये भी देखा गया कि जो vernalization को प्रमोट करने के लिए भी मेरिस-, मेरिस्टेमेटिक पार्ट में कुछ हाइपोथेटिकल हार्मोन होते हैं जिसको वर्नेलिन नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया, वर्नेलिन, जो फ्लावरिंग को प्रमोट कर, जो कोल्ड ट्रीटमेंट के बाद ये प्रोड्यूस होता है, कोल्ड ट्रीटमेंट के बाद ये प्रोड्यूस होता है और वो ये फ्लावरिंग को प्रोड्यूस करता है, फ्लावरिंग को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो वहाँ पे हमने फ्लोरिजन देखा था, हाइपोथेटिकल है ये, और यहाँ पे क्या है, वर्नेलिन। तो बाई एनुअल प्लांट्स को हम एनुअल प्लांट में कन्वर्ट कर सकते हैं, वेजिटेटिव फेज को काफ़ी छोटा कर सकते हैं, ठीक है।
इसके अलावा हमने देखा कि ये कुछ माइक्रोबियल या हम कह सकते हैं फंजाई के लिए रेजिस्टेंट, फंगल इन्फेक्शन के लिए रेजिस्टेंट होते हैं। एक और बात जानिएगा कि vernalization की जो प्रोसेस है ना वो रिवर्सिबल है। रिवर्सिबल का मतलब ये है, बस मैं आपको थोड़ा सा बता दे रही हूँ, इसको समझिएगा। रिवर्सिबल का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए आपने सीड लिया, जो कोल्ड टेम्परेचर ट्रीटमेंट दिया जाता है ना वो ज़ीरो टू थ्री डिग्री सेंटीग्रेड दिया जाता है, और ये सीड हमने दिया तो ये सीड कैसा हो गया, वर्नलाइज्ड हो गया। लेकिन this cold treatment, temperature treatment should not be immediately followed by hot temperature. ठीक है, मतलब अगर हम इसे फिर से हॉट टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास देंगे तो ये vernalization का इफेक्ट ख़त्म हो जाता है, जिसको हम डी vernalization कहते हैं। डी वर्नलाइज सेम उसके जैसा प्लाज्मोलाइसिस, डी प्लाज्मोलाइसिस ऐसा। लेकिन जो डी वर्नलाइज्ड सीड है ना, इसको फिर से आप कोल्ड टेम्परेचर ट्रीटमेंट देंगे तो फिर से ये वर्नलाइज सीड हो जाता है। ठीक है, तो, अ, this cold temperature treatment should not be followed by a hot temperature treatment, क्योंकि इसका इफेक्ट क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। ठीक है, so this is all about the plant growth and development. आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझ लेना। ठीक है, अब, अब हम लोग इसके बाद हम लोग सरप्राइज रहेगा क्या मैं स्टार्ट करूँगी। ठीक है, थैंक यू।